भाई nothing का जो फाउंडर है, उस बंदे को मानना पड़ेगा। छोटे से छोटा फ़ोन लॉन्च करता है, बड़े से बड़ा फ़ोन लॉन्च करता है। भाई हाइप इतनी तगड़ी जनरेट होती है ना कि दिमाग खराब है। <laughs> मतलब सब जगह वही nothing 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 चलता रहता है। एंड इस बार भी वही हुआ, इन लोगों ने एक नया फ़ोन लॉन्च करा है nothing Phone 2a के नाम का। अब ये जो फ़ोन है, जैसे पहले Nothing Phone 1 आया था, उसके बाद Nothing Phone 2 आया, लेकिन प्राइस में बहुत ज़्यादा डिफरेंस था दोनों के। ऑलमोस्ट पंद्रह से बीस हज़ार रुपए का फ़र्क। तो उसके कहीं बीच में एक फ़ोन लॉन्च करा है इन लोगों ने, जो Nothing Phone 1 का काइंड ऑफ़ अपग्रेड जैसे पिक्सल का सिक्स होता है फिर इसका सिक्स ए आता है, जैसे सैमसंग की S twenty F E series आती है, जो फ़ैन एडिशन होती है, और जो आईफोन की एस ई सीरीज़ आती है, वैसे टाइप का इन लोगों ने कुछ Nothing Phone 2a launch करा है। एंड हमारे पास आ चुका है भाई, आज हमने मंगा लिया है Nothing Phone 2a। सारी चीज़ें बताता हूँ कैसा है कैसा नहीं है भाई। हाइप एक्चुअली इसकी है तो वो Reality में हाइप बनाने लायक फ़ोन है या फिर सिर्फ़ हवा भरी है, सारी चीज़ें देखेंगे। So hey what's up guys, my name is Zaheer and this is the unboxing and my first impression overview of this Nothing Phone 2a. So let's begin. तो सबसे पहले Guys स्टार्ट करते हैं Unboxing से। तो ये है हमारा Nothing Phone 2a का बॉक्स। हाँ भाई, बॉक्स बनाने में इन लोग एक्सपर्ट है भाई साहब, मस्त प्रेजेंटेशन बहुत तगड़ा है। Welcome to Nothing, isn't it exciting, blah blah blah. इधर पे आपको फोन देखने को मिल जाता है रिसाइक्लेबल पेपर के साथ में। मानना पड़ता है भाई, nothing वाले तो हैं दमदार, मतलब इस मामले में। वाओ डैम भाई, लुक अच्छा दे रहा है ये फोन। हालाँकि प्लास्टिक है वो, लेकिन फील भी अच्छा है। चालू करते हैं, अरे स्क्रीन गार्ड लगा के दिया। एंड देन बॉक्स के अंदर आपको यहाँ पर एक type C to type C cable मिलती है। एंड ये वही वाली टाइप सी केबल है जो पूरी ट्रांसपेरेंट वाली आती है nothing की। एंड यहाँ पर हमको एक paper work and then of course एक सिम इजेक्टर पिन देखने को मिल जाता है, वही ट्रांसपेरेंट वाला। It looks very nice. And then हमने ये कवर भी लिया है भाई nothing की तरफ़ से, Nothing Phone 2a case, very important. ये वाला कवर है भाई, ट्रांसपेरेंट वाला। भाई इन लोग बहुत ज्यादा मगजमारी की है, इन लोग ने ड्रॉप ड्रॉप किया, उस ड्रॉप पे जाके लेना पड़ा, मगजमारी हुआ। लेकिन केस अच्छा है, क्वालिटी केस की अच्छी है। लाइक केस लगाने के बाद में भी जो उसका लुक है, जो उसका फील है, वो बरकरार है। फोन की बात करूँ तो पूरा प्लास्टिक में है, बिल्ड क्वालिटी तो सही लग रही है, ऐसा कुछ ज्यादा नहीं है। जो वेट है उसको भी इन लोग ने सही से बैलेंस तो किया है। 190 ग्राम का है, लेते ही गिर गया भाई। थिकनेस देख लो, 8.6 मिलीमीटर की थिकनेस है, IP54 है इसके अंदर। हालाँकि इधर आप देखोगे अगर Design चॉइस, जो इधर का जो साइड का पैनल है और जो बैक पैनल है वो सब मर्ज हुआ है तो ट्रांसपेरेंट बैक पैनल दिख रहा है, ठीक है, मस्त लगा। बिल्ड क्वालिटी अच्छी है, ऐसा मेरे को कमजोर नहीं लगी। लेकिन भाई इन लोग ने ट्रांसपेरेंट बैक दिया है, लेकिन भाई ये प्लास्टिक इन लोग ने दे दिया। क्या सोच के प्लास्टिक दिया मेरे को समझ में नहीं आ रहा, बिकॉज़ ट्रांसपेरेंट प्लास्टिक आप समझो, जैसा एक्रेलिक वगैरह आपने देखा होगा ट्रांसपेरेंट वाला, इतना भयानक स्क्रैच होता है, इतने गंदे स्क्रैचेस आते हैं उसके ऊपर। एंड I am sure कि भाई ये एक दो दिन में अगर मैंने बिना कवर के इसको यूज कर लिया तो भाई स्क्रैच से इसकी वाट लग जाएगी। तो प्रोटेक्शन इज़ वेरी इंपॉर्टेंट तो अगर आप, अगर ये वाला फोन लेने का सोच रहे हो तो मेरे हिसाब से जो इसकी ट्रांसपेरेंट वाली एक स्किन आती है मार्केट में जाके कहीं से लगवा लो, जो ट्रांसपेरेंट पन्नी वगैरह रहती है ना स्किन, वो लगवा लोगे तो बेटर रहेगा, मच बेटर रहेगा। एंड ग्लास भी लगवा लेना, क्योंकि गुप्ता इन्फॉर्मेशन सिस्टम जो चैनल है उनकी वीडियो में देखा था मैंने कि भाई इसके ग्लास पे भी कोई ऐसा खास प्रोटेक्शन है नहीं स्क्रैच से लेके, तो स्क्रैचेस वगैरह इसके ऊपर काफी आते हैं, तो वो इंपॉर्टेंट है। लेकिन बिल्ड क्वालिटी लाइक मेरे को ऐसा कमजोर फील नहीं आ रहा, मजबूत लग रहा है फोन, और इन हैंड फील भी काफी अच्छी आ रही है फोन की। अगर यहाँ पर जैसे आपको दिखाऊं तो एक जो कैमरे का मॉड्यूल है इन लोगों ने ऐसा बीच में कर दिया है, जैसे पहले कुछ सैमसंग के जे सीरीज के फोन्स वगैरह आते थे वैसा टाइप का कुछ यहाँ पर बीच में कैमरा मॉड्यूल है, अच्छा था। यहाँ पर सर्कुलर रिंग अच्छा लग रहा था, कुछ ज्यादा प्रॉब्लमेटिक नहीं। यहाँ पे फ्लैश है, दो ही कैमरा है यहाँ पर। इधर पे यहाँ पर इन लोग ने माइक्रोफोन भी दिया हुआ है। अच्छा, टॉप साइड में भी एक माइक्रोफोन है, बॉटम साइड में भी एक माइक्रोफोन है जो मेन है, टाइप सी पोर्ट है, इधर पे स्पीकर ग्रिल है, एंड देन यहाँ पर आपको सिम कार्ड का स्लॉट देखने को मिल जाता है। एंड देन यहाँ पर आपको वॉल्यूम रॉकर देखने को मिलता है, वो भी ब्लैक कलर में। फोन व्हाइट है, वॉल्यूम रॉकर ब्लैक है, बहुत ही मस्त दिख रहा है एकदम। और इस साइड में आपको पावर बटन देखने को मिल जाता है। फ्रंट साइड में आपको ये Display देखने को मिलती है। अभी जैसे ऑन हुआ है, let's quickly turn it on. What? I cannot turn on the device without a SIM card. That's weird. मैं फोन सेटअप भी नहीं कर सकता बिना सिम कार्ड के। भाई साहब ये अलग ही रिस्ट्रिक्शन। सिम कार्ड निकाल ही लिया हूँ तो देखो सिम कार्ड का ट्रे, दो सिम कार्ड आप फिजिकल लगा सकते हो। NothingOS 2.5 तो फोन हो चुका है चालू गाइस। जैसे चालू किया मैंने तो कुछ इतने एप्लीकेशंस है यहाँ पर, कुछ मतलब सिर्फ और सिर्फ गूगल के ऐप्स मेरे को दिख रहे हैं यहाँ पर, कुछ भी फालतू नहीं है। ये ऑलरेडी NothingOS 2.5.2 पे है एंड एक अपडेट ऑलरेडी यहाँ पर आ चुका है to improve the cameras and some bug fixes are there. Very nice. MediaTek का Dimensity 7200 pro chipset है यहाँ पर, आठ जीबी रैम है। सो ये Display भाई काफी बढ़िया लग रही है मेरे को यहाँ पर। Display की क्वालिटी अच्छी लग रही है। 6.7 इंच की स्क्रीन है ये, कुछ इस तरह का है भाई। Display के बेजल चारों साइड के पूरे एकदम सिमेट्रिकल है, चारों तरफ से सेम टू सेम है साइज, और मस्त लग रहा है। ऐसा लग रहा है कि लाइक थोड़ा प्रीमियम दिख रहा है, तो अच्छा लगा भाई। Display का जो ये आप बेजल वगैरह देख रहे हो काफी सिमेट्रिकल है, तो अच्छा लग रहा है, मस्त अच्छी क्वालिटी का है। तेरह सौ निट्स तक के पीक ब्राइटनेस आती है, बढ़िया क्वालिटी दिख रही है यहाँ पर। क्वालिटी में मेरे को ऐसा कोई ज्यादा मगजमारी नहीं लग रही, अच्छा दिख रहा है। एंड स्मूथनेस भी अच्छी है क्योंकि वन ट्वेंटी हर्ट्ज का पूरा पूरा मजा है भाई यहाँ पर। एंड स्पीकर्स चेक करा जाए अगर, भाई प्रॉपर स्टीरियो स्पीकर है, वो भी काफी अच्छे क्वालिटी का। तो Display भी एक नंबर है, स्टीरियो स्पीकर्स भी बहुत ही ज्यादा मजेदार लगे मेरे को। बाकी देखो यहाँ पर ऑलरेडी वीओ एन आर आ रहा है, अगर मैं इसको बंद करूँ तो फाइव जी प्लस वगैरह भी देखने को मिल जा रहा है। एंड गूगल का ही डायलर है, तो आप लोग कॉल रिकॉर्डिंग में वो थोड़ा बहुत तो Sound आ ही जाएगा। बाकी कॉलिंग वगैरह का मैं अभी टेस्ट करता हूँ। यहाँ पर ऊपर आपको ईयरपीस वगैरह देखने को मिल जाता है, ईयरपीस तो अच्छा ही है। बाकी देखो सामने ही इन Display फिंगरप्रिंट स्कैनर देखने को मिलता है। एंड ये देखो सही है, फिंगरप्रिंट स्कैनर भी अच्छा काम करता, फास्ट है।
इवन फेस अनलॉक भी काफी ज्यादा फास्ट है, तो उसमें भी टेंशन नहीं है भाई। बाकी Performance की बात करूँ तो Dimensity 7200 pro chipset दिया है। ये प्रोसेसर हमने काफी यूज करा भाई, बहुत ही अमेजिंग है। प्रो सिर्फ नाम का है, सेम चिपसेट है Dimensity 7200। जो सेम चिपसेट आपको आईकू का Z7 जो है, ये Z7 जो है आईकू का, उसमें मिल जाता है। काफी फोन में हमने यूज कर रखा है, अच्छी चिपसेट है, काफी बढ़िया है। और ये फोन चौबीस हजार के आसपास है, उसके हिसाब से ठीक है। बाकी Performance की बात करूँ तो डेली Performance काफी अच्छी है यहाँ पर अभी तक के, जैसे आप देख रहे हो। लाइक जो स्टोरेज है वो थोड़ी सी स्लो है ना, इसके वजह से भाई यहाँ पर आपको तब बहुत ज्यादा फास्ट नहीं फील होगा, लेकिन आपका ऐसा कहीं स्लो भी फील नहीं होगा। लाइक मीडियम स्पीड है, ऐसा बहुत ज्यादा फास्ट नहीं है कि आपको स्नैपड्रैगन एट जेन टू वाला मजा मिल जाए या एट प्लस जेन वन वाला मजा मिल जाए, लेकिन कहीं बहुत ज्यादा स्लो भी नहीं है। लाइक अच्छा लगता है भाई, ऐसा लगता है आप पच्चीस तीस हजार का फोन चला रहे हो, काफी फास्ट फील होता, तो कोई ऐसा ज्यादा शिकायत मेरे को लगी नहीं। बाकी Gaming वगैरह भी देख लो भाई, पिछले काफी टाइम से टेस्ट कर रहा हूँ, सिम कार्ड वगैरह डाल के भी टेस्ट, एंड सिम कार्ड डालने के बाद में भी काफी सारी चीजें टेस्ट करी है मैंने इसके अंदर। जैसे कि सबसे पहले तो मैंने Network वगैरह टेस्ट करा तो भाई प्रॉपर है भाई, जो इनका वाईफाई है वाई फाइव गीगाहर्ट्ज़ वाला, वो बहुत मस्त चलता है, डेढ़ सौ एमबीपीएस की स्पीड एकदम तगड़ी आई है, कोई दिक्कत नहीं है। जो फाइव जी है, फाइव जी प्लस का आपको साइन देखने को मिल जाता है यहाँ पर, वीओ एन आर भी देखने को मिल जा रहा है, मतलब आप फाइव जी पे भी वॉइस कॉलिंग कर सकते हो, वीओ फाइव जी बेसिकली। एंड इसकी स्पीड भी फाइव जी की बहुत तगड़ी निकल के आई है। And Widevine L one भी देखने को मिल जाता है, ऑफकोर्स वीओ फाइव जी वगैरह जो है वो सब भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जा रहा है। हालांकि ये गूगल का डायलर है यहाँ पर, एंड, uh, आपको जो जब कॉल रिकॉर्ड करते हो तो ऑप्शन आपको दो ही है यहाँ पर। कॉल रिकॉर्डिंग का ऑप्शन तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है, लेकिन जब कॉल रिकॉर्ड करते हो तो या तो वो लेडी बोलेगी your call has been recorded, या तो फिर एक टून बजती है। तो ये छोटे मोटे चीजें हैं, लेकिन मस्त है। कॉल वगैरह करके देखा, ईयरपीस का Sound भी अच्छा है, प्रॉक्सिमिटी सेंसर अच्छे से काम करता है, माइक का पिकअप वगैरह भी मस्त है। तो बेसिक चीजों में कोई ज्यादा आपको शिकायत नहीं आएगी। बाकी मैं पिछले काफी टाइम से इसको अच्छे से टेस्ट कर रहा हूँ, इतने सारे बेंचमार्क वगैरह सब डाउनलोड करे मैंने। सबसे पहले अनटूटू की बात करूँ तो छह लाख अस्सी हजार के आसपास का अनटूटू स्कोर आया है, जो थोड़ा ज्यादा होना चाहिए भाई, क्योंकि जो, जो प्रोसेसर है उसके हिसाब से थोड़ा सा कम है, बट जो टेम्परेचर है वो ऑलमोस्ट ना के बराबर बढ़ा, सिर्फ दो डिग्री बढ़ा है और चार परसेंट बैटरी ड्रॉप हुई है। फिर मैंने जो यूएफएस स्टोरेज इसके अंदर आता है उसका टेस्ट करा, यहाँ पर फोर सेवेंटी थ्री रीड, जो राइट स्पीड है वो फोर सेवेंटी थ्री और रीड स्पीड आठ सौ एक एमबीपीएस आई है। यूएफएस टू पॉइंट टू है इसके अंदर I guess. And then उसके बाद जो गीक बेंच है उसका रिजल्ट भी आप लोग देख लो। पंद्रह मिनट तक के सीपी थ्रॉटल टेस्ट किया, उसका रिजल्ट काफी बढ़िया है, पूरा ग्राफ ग्रीन है। एंड जो एवरेज जिप स्कोर है वो two lakh thirty four thousand and ninety four percent की थ्रॉटलिंग है, वेरी नाइस, कोई ज्यादा दिक्कत है नहीं भाई, काफी स्टेबल है। उसके बाद गाइस ये थ्री डी मार्क का वाइल्ड लाइफ स्ट्रेस टेस्ट किया, बहुत ही नेक्स्ट लेवल, बीस मिनट का टेस्ट किया भाई ये। लेकिन यहाँ पर एफपीएस पता नहीं क्यों इन लोगों ने लिमिट कर रखा है थर्टी का, लेकिन जो थर्टी एफपीएस पे अगर आप कुछ करते हो Gaming वगैरह तो नाइनटी नाइन परसेंट की स्टेबिलिटी है, बहुत तगड़ी है। बाकी जब मैंने टेस्ट करा, ऐसा नॉर्मल यूज कर रहा हूँ तो काफी फास्ट है, देख रहे हो आप लोग, एनिमेशन वगैरह भी काफी स्मूथ है। बट जैसे एक nothing के फोन से एक्सपेक्ट करते हो आप लोग, क्योंकि मैंने Nothing Phone 2 वगैरह भी यूज कर रखा है, उतना ज्यादा स्मूथ नहीं है compare to Nothing Phone 2। Of course होगा भी नहीं क्योंकि प्राइस में काफी ज्यादा डिफरेंस है। एक बोलते हैं ना स्पॉइल हो गया nothing का सॉफ्टवेयर, इतना लाइट वेट रहता है तो ज्यादा स्मूथ चलना चाहिए, तो ये स्मूथ तो है, बट लाइक देखो जब आप बहुत फास्ट चलाने की कोशिश करोगे तो आपको हल्का फुल्का यहाँ पर जिटर फील होगा, लेकिन कोई बहुत बड़ा ऐसा इशू मेरे को देखने को नहीं मिला यहाँ पर। लाइक काम चल जा रहा है आपका, जैसे अभी ये देखो जो ये सब भी है, लाइक जो पीआईपी वगैरह खुलता है वो भी बहुत अच्छे से खुलता है तो मस्त है मतलब उस मामले में ज़्यादा दिक्कत नहीं है। जो बेसिक Performance है डेली Performance वो सही है। लाइक आपको ऐसा ज़्यादा कोई शिकायत नहीं है। जो ये एनिमेशन आप देख रहे हो, इधर दबाऊंगा तो यहाँ से खुलता है, ऐसा बंद करूंगा तो यहाँ पे बंद होता है, टैप करूंगा तो यहाँ से खुलता है। अब मैं बीजीएमआई अगर Gaming की बात करूँ यहाँ पर, तो यहाँ पर हमको स्मूथ के एक्सट्रीम सेटिंग मिल जाती है, सिक्सटी एफ की एच डी आर पे अल्ट्रा मिल जाती है। स्मूथ एक्सट्रीम पे अगर मैं रखूँ, let's play a match, let's see कैसा Gaming Performance है इसका। भाई साहब कुछ ज़्यादा ही फ्रेम ड्रॉप्स है इसमें। अरे माँ कसम भयानक फ्रेम ड्रॉप्स है भाई। ओ गॉड, मेरे को लग रहा है थर्टी एफ पी एस पे चल रहा है ये। डैम। अच्छा एकदम एकदम रोक देता हूँ समझो। अब घुमाया ना देखो थोड़ा थोड़ा सही चलने लगा, जैसे चलने लगूंगा एकदम बुरा तरीके से लैग करने लगे। तो बेसिकली अभी बीजीएमआई के लिए फ़ोन बिल्कुल भी ऑप्टिमाइज नहीं है, बहुत ही ज़्यादा यहाँ पर लैग मेरे को देखने को मिला। दूसरे गेम के लिए हो सकता है ऑप्टिमाइज हो इतना, लेकिन बीजीएमआई के लिए बिल्कुल भी ऑप्टिमाइज नहीं है भाई। Dimensity 7200 हमने पर्सनली टेस्ट कर रखा है, बहुत अच्छा गेम चलता है बीजीएमआई जैसा गेम बहुत ही आसानी से वो सिक्सटी एफ पी एस पे चला देता है। इसमें भाई पता नहीं क्या दिक्कत है, अभी ऑप्टिमाइजेशन की बहुत ज़्यादा नीड है, तो हो सकता है फ्यूचर में ऑप्टिमाइज हो जाए। फिलहाल Gaming के लिए भाई ये फोन को कंसिडर मत करो, लेकिन बेसिक Performance तो मैंने आपको बता दिया, बहुत अच्छा है। बाकी Cameras की बात करूँ तो पचास मेगापिक्सल का मेन कैमरा है एंड पचास मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड भी है एंड बत्तीस मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर यहाँ पर देखने को मिल जाता है। बाकी मैंने जो टेस्ट करा है, मेन कैमरा जो है भाई बहुत अच्छी फोटोज लेता है। जैसे आप देख रहे हो ये, ये पोर्ट्रेट है, काफी अच्छी फोटो लिया है भाई, मेरे को सही लगा। देखो ये मेन कैमरा है, अच्छी लगी फोटो। लाइक थोड़ा सा यहाँ पर है ना डायनेमिक रेंज और थोड़ा बेटर किया जा सकता है, बट ठीक है, कोई ऐसा बाईस हजार के हिसाब से तो भाई नॉट बैड एट ऑल, काफी अच्छा है। ये अल्ट्रा वाइड है एंड इवन अल्ट्रा वाइड भी काफी बढ़िया है। शार्पनेस थोड़ी सी और बेटर की जा सकती है, लेकिन ठीक है, मतलब बाईस हजार के हिसाब से पचास मेगापिक्सल है और क्वालिटी इतनी अच्छी दे रहा तो मेरे को ऐसा ज्यादा शिकायत नहीं है। पोर्ट्रेट मोड जो है भाई, ये पोर्ट्रेट मोड तो ना भाई क्या है, एकदम अजीब ही पोर्ट्रेट मोड है इसका। ये देखो ये थोड़ा सही आया है, बैकग्राउंड वगैरह ठीक ठाक है इसमें, तो फिर पीछे बैकग्राउंड एकदम ओवर एक्सपोज्ड हो गया है, बट ठीक है, मतलब ऐसा अभी फिलहाल इतनी the lot of improvement in the camera department too, specially in the portrait mode. ये सेल्फी कैमरा है, even selfies are like good enough I guess. भाई इसमें भी इंप्रूवमेंट की जरूरत है, तो I think I should wait for the software update. अभी फिलहाल तो इसका जो Cameras है, अभी आप ये कुछ वीडियोस भी देख लो।
देखो ये फोर के थर्टी एफ में वीडियो है कुछ इस तरह का। ये डायरेक्ट हम टू एक्स पे जूम कर सकते हैं। फोकसिंग भी इवन फोर के थर्टी एफ पी एस पे काफ़ी बढ़िया फोकसिंग है भाई। स्टेबलाइजेशन की बात करूँ तो मैं फटाफट चल के दिखा दूँ, देखो नॉट बैड, काफ़ी स्टेबल भी है यहाँ पर वीडियो। बाकी ये जो है ये अल्ट्रा वाइड है। अल्ट्रा वाइड में ऑफकोर्स भाई सिर्फ टेन एटी पी में वीडियो बन जाता है। तो कुछ इस तरह का अल्ट्रा वाइड का वीडियो है भाई nothing के कैमरे से देख लो। बाकी ये वीडियो फ्रंट फेसिंग कैमरे से बन रहा है, ऑफकोर्स ये टेन एटी पी में ही है। कुछ इस तरह की वीडियो बनती है फ्रंट फेसिंग कैमरे से अगर आप बनाते हो तो।
तो भाई जैसे आपने देखा, even cameras are like they need update. मेरे को लग रहा है इन लोग ने ऐसा घाई घाई में थोड़ा सा कच्चा फोन जो है ना पूरे तरीके से पकाया नहीं फोन को, थोड़ा सा कच्चा ही ऐसे ही बेचना स्टार्ट कर दिया भाई। क्योंकि कैमरा में भी मतलब नॉर्मल टाइम पे जब फोटो ले रहा हूँ तो अच्छी आ रही है, बट जैसे मैं थोड़ा सा लाइक पोर्ट्रेट वगैरह लेता हूँ तो अजीब सी फ़ोटो आती है भाई। Definitely needs a lot of improvement here in the camera department as well as in the gaming department. So भाई जैसे देखा आपने ये थे कैमरा। बाकी इसके अंदर पाँच हज़ार एम एच बैटरी है एंड पैंतालीस वॉट की Charging का सपोर्ट है। वायरलेस Charging नहीं है, पता नहीं क्यों नहीं है भाई, वो होना चाहिए मेरे ओपिनियन में भाई, वो इंपॉर्टेंट है। एनएफसी वगैरह तो प्रेजेंट है। हैं?
इधर पे इसके अंदर ऑलरेडी मतलब ये ट्रांसपेरेंट बैक जो है इसके अंदर कचरा, अगर आपको दिखाई देवे होपफुली, देखो इसके अंदर एक कचरा है।
क्वालिटी कंट्रोल इश्यूज तो अभी भी मेरे को यहाँ पर लग रहे हैं हल्के फुल्के, ठीक है, ऐसा कुछ बहुत ज़्यादा बड़ा मैटर नहीं है, बहुत छोटा दाना है, ठीक है, बट इंपॉर्टेंट है ये सब चीज़ें ना। बैटरी तो मेरे को बैटरी से ज़्यादा शिकायत नहीं होने वाली, क्योंकि मेरे को मालूम है Dimensity 7200 Pro काफ़ी ज़्यादा एफिशिएंट है, तो आपको Battery Life बहुत बढ़िया यहाँ पर देखने को मिलेगी। एक चीज़ तो बताना ही भूल गया भाई, इसके अंदर ग्लिफ लाइटिंग आपको देखने को मिल जाती है, लेकिन इस बार ग्लिफ लाइटिंग को इन लोगों ने काफ़ी छोटा कर दिया है। बस ये है, ये देखो
इतने हैं ग्लिफ लाइटिंग, बहुत ज़्यादा नहीं है,
कुछ ऐसा तीन पैटर्न में चलता है। इसमें भी अलग अलग पैटर्न है भाई, जो आप अपने हिसाब से रख सकते हो रिंगटोन में। तो ऐसा मल्टीपल है भाई, यहाँ पर ग्लिफ लाइटिंग वगैरह देखने को मिल जाती है, तो सही है, वो तो फीचर है ही है। बट uh, मेरे पास Nothing Phone 2a भी है काफ़ी टाइम से, मैंने मतलब ग्लिफ लाइट में ज़्यादा यूज़ नहीं कर पाता भाई, मेरे को समझ में नहीं आता उसका यूज़ क्या है। ये फ्लिप टू ग्लिफ वगैरह है, ठीक है, बट मेरे को इतना बहुत ज़्यादा यूजफुल नहीं लगता है ग्लिफ लाइटिंग। आप यूज़ करते हो, आपको यूजफुल लगता है या नहीं, मेरे को डेफिनेटली बताना। बाकी ओवरऑल ये था भाई Nothing Phone 2a, आपको कैसा लगा? मेरे को तो ओवरऑल फ़ोन बढ़िया लगा है, स्पेक्स भी अच्छे हैं, प्राइसिंग भी इस बार इन लोगों ने अच्छी रखी है, लाइक अनलाइक लास्ट ईयर। लेकिन कुछ कुछ चीज़ों में मेरे को यहाँ पर तकलीफ हुई है, जैसे प्लास्टिक बैग दे दिया भाई, ग्लास बैग देने में कितना ही ज़्यादा एक्स्ट्रा लग जाता है, प्लास्टिक बैग की वजह से स्क्रैचेस बहुत आएंगे, आगे भी प्रोटेक्शन सही नहीं है।
एंड भाई Gaming तो आपने देख ही लिया, मतलब क्या हिसाब से इन लोग ने ये Gaming का, पता नहीं मेरे को समझ में नहीं आया भाई, बिल्कुल ऑप्टिमाइज नहीं है। Gaming एकदम बेकार है। इवन जो पोर्ट्रेट फोटोग्राफी है वो भी एकदम वियर्ड है, अजीब सा फोटोज आता है जैसे आपने देख लिया भाई। तो अपडेट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है भाई अभी ये फ़ोन के अंदर, बट एज ऑफ नाउ जो था मैंने आपको बता दिया गाइस।
बाकी इतना ही था स्टूडियो में। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी, अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो। And thank you so much watching this video guys, bye bye.